uddhav thackeray से Shiv Sena छीनी जाने के बाद में अब Sanjay Raut से उनकी सांसदी छीनी जाने का खाका तैयार कर लिया गया है। दरअसल मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की Shiv Sena ने सांसद Sanjay Raut से Shiv Sena संसदीय दल का नेता पद छीनने की कार्रवाई शुरू कर दी है। सांसदों ने संसदीय सचिव को पत्र लिखकर के मांग की है कि Sanjay Raut की जगह शिंदे समर्थक गजानन कीर्तिकर को संसदीय दल का नेता नियुक्त किया जाए। शिंदे गुट ने पहले ही संसद भवन स्थित Shiv Sena कार्यालय पर कब्जा कर लिया है। वहां से uddhav thackeray और आदित्य ठाकरे की तस्वीरें हटा करके उनकी जगह एकनाथ शिंदे की तस्वीरें और उनके गुरु आनंद दिघे की तस्वीरें चस्पा कर दी गई हैं। लोकसभा सदस्यों में हुई फूट के बाद लोकसभा के तेरह सांसद शिंदे के साथ में खड़े हैं और uddhav thackeray के पास में महज पांच लोकसभा सदस्य ही बचे हैं। वहीं राज्यसभा में Shiv Sena के तीन सदस्य हैं और तीनों ही uddhav thackeray के साथ में फिलहाल हैं और इन्हीं में से एक हैं Sanjay Raut, जो कि पार्टी मुखपत्र सामना के संपादक भी हैं। और अब Sanjay Raut से उनकी दरअसल जो संसदीय दल के नेता हैं वो छीनने की कार्रवाई एकनाथ शिंदे की तरफ से कर दी गई है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली Shiv Sena ने मंगलवार को केंद्रीय संसदीय मामलों के मंत्री प्रहलाद जोशी को एक पत्र सौंपा है, जिसमें लोकसभा सांसद गजानन कीर्तिकर को Shiv Sena संसदीय दल का नेता नियुक्त किया गया। सांसद Sanjay Raut अब तक Shiv Sena संसदीय दल के नेता रहे। Shiv Sena नेताओं ने कहा कि पिछले सप्ताह हुई पार्टी सांसदों की बैठक में कीर्तिकर को संसदीय दल का नेता चुना गया। Shiv Sena सांसद राहुल शेवाले ने कहा कि संसदीय दल का नेता नियुक्त करने का अधिकार cm एकनाथ शिंदे के पास में है, जो कि Shiv Sena के प्रमुख नेता हैं। उन्होंने सांसद गजानन कीर्तिकर को नियुक्त करके केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री को पत्र दिया है। हमने प्रक्रिया शुरू कर दी है। संसदीय दल का नेता लोकसभा और राज्यसभा में दल का नेता होता है, इसलिए राज्यसभा में भी सभी सांसदों को हमारे व्हिप का पालन करना होगा। चुनाव आयोग ने दोस्तों अपना फैसला दे दिया है। शिंदे समूह को पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह आवंटित करना, इसलिए उन सभी को इसका पालन करना होगा जो Shiv Sena के नाम और चुनाव चिन्ह पर जीते हैं। तो Sanjay Raut को एक बड़ा झटका देने की तैयारी एकनाथ शिंदे की, और मुझे लगता है कि Sanjay Raut के लिए इतना होना जरूरी भी है, क्योंकि uddhav thackeray के बड़बोले नेता Sanjay Raut जो है अक्सर इस तरीके के बयान देते हैं, जिसकी वजह से महाराष्ट्र की राजनीति गर्मा जाती है। बहरहाल जो राउत को एक और ग्यारह हजार वोल्ट का झटका लगने वाला है, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।